कार स्वागत आपका सेल्स्टेडी के चैनल पर और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या भारत में जो पुलिस है उसके रिफोम की जरूरत है अब obviously आप लोग ये देखते ही समस जाएंगे कि हाँ बेशिक जरूरत है क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को बदलने की amendment करने की उनमें सुधार लाने की जरूरत है पुलिस जो है उसको और जादा यानि उनके पास और जादा वेपनरी होनी चाहिए वीकल्स होने चाहिए उनकी कोमुनिकेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए यह मैं नहीं बोल रहा हूँ यह खुद रिपोर्ट्स आई हैं उनके अंदर यह सब बातें बोली गई हैं तो इन सब तीजों को हम बहुत अच्छे से डिटेल से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडियो के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलिग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडियो जाए वो डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए शुडू करते हैं तो देखे भारत में अगर आप को maintain करने के लिए responsible कोन होता है पुलिस, state police होती है इन्वेस्टिकेशन करना हो crime का तो obviously वो स्टेट पुलिस होती हैं अब जो सेंट्रल पुलिस होती है या सेंट्रल पॉर्स होती है वो सिर्फ हेल्प करती है खुफिया जानकारी देने के लिए इंटर्नल सिक्यूर्टी चैलेंजी जैसे कि हमारे देश के अंदर घुश्पेट हो गई तो उस चीज सो रिलेटिट जो हो गए insurgencies हो गई तो वहाँ पर जो है उन सब चीज़ को निपटने के लिए पुलिस आती है वो भी स्टेट पुलिस आती है अब इतना कुछ काम होता है पुलिस के पास तो इनके ओपर खर्चा कितना किया जाता है एक लाख लोगों पर एक लाख लोगों पर कितने पुलिस होनी चाहिए थी यूएन की रिपोर्ट मानने तो 222 पुलिस कर्मी होने चाहिए एक लाख लोगों पर भारत में कितने हैं? अभी रुकिए अभी आप लोगों को बताएंगे अब यहाँ पर आप देखते हैं कि भारत में जो फ्रेमवर्क है जो पुलिस का वो किस से बनाएं Comprising the Police Act 1861, 861 वही, पृटिशी तो लेकर आये थे, अब पृटिश जो है, वो किस मन्शा से लेकर आये थे भारत के अंदर पुलिस इसलिए तो नहीं लेकर आये थे कि यहाँ पर law and order को सही रखने उनका main मकसद तो यही था कि भारत के जो लोग है, उनको दबाना है, उनके वाज उपर नहीं उठने देना है और पुलिस का जितना हो सके, उतना यूज करते हुए उनको पीछे अठाना है यही तो चीज थी, और आज भी उन laws, देखिए आप देखिए 1861 के जो law है, other state specific law वो आज भी लागो है, जिससे क्या आप देखते हैं कि वो accountable police force बन पाती है obviously नहीं, अब while multiple reform जो है वो proposal किये गए थे government of India को, supreme court को, लेकिन वो सही डंग से achieve या implement नहीं हो पाए जितनी उनकी desire थी भया, इनसे बहुत जादा उमीदे थी, लेकिन वो उतने सही डंग से लागो नहीं हो पाए तो आज की date को हम देखते हुए, इंडिया को बहुत जादा जरूरत है एक legal and institutional framework जहां पर हमारी police की, यानि देश की police को smart policing बनाए अब first of all हम देख लेते हैं कि भारत में जो लोग तंत्र है, यानि जो इंडियन डेमोकरसी है उसमें police का एक ideal role क्या होना चाहिए देखे जो primary role होता है न police का, obviously, वह enforced law यानि कि लोग को लागू करना, investigate करना crime को, साथी साथ security सही करना, ensure करना जो लोग हैं देश के अंदर उनकी security को हमारे देश में अगर हम बात करें इतने बड़े देश में जहां पर population इतनी जादा है वहां पर police कैसी होनी चाहिए, well equipped होनी चाहिए in term of personal, यानि उनके पास staff पूरी भरमूत मातरा में होना चाहिए वेपनरी उनके पास up to date होनी चाहिए, forencing, उनकी communication, उनके पास transport इन सब चीजों को बहुँ जादा well equipped होना चाहिए further, they need to have an operational freedom, उनके पास जो भी उनको काम करने के एक freedom होनी चाहिए responsible, professionally, और साथ ही साथ, जो वैसा काम कर रहे हैं उनके according उनको working hard, उनके promotion में opportunity देना, यह सब किया जाने, ताकि यह सब चीज़ें देने के बाद उनको accountable ठहराया जा सके, उनकी poor performance के लिए, या फिर जो उन्होंने अपनी power का misuse किया है, उसके लिए अब अगर आप देखते हैं, हमारे देश में, तो police reform also necessary periodically क्योंकि हमारे देश में crime और insurgencies हैं, जिस तरीके से change हो रही है, sophisticated होती जा रही है, more complex होती जा रही है, इन सब चीज़ों को देखते हुए, पुलिस reform की तो बहुत जादा जरूरत आ गई है, तो क्या आज तक कोई committee नहीं बनी गया भारत में, बेशक बनी, national police commission 1977-81 में बन के आई, 1998 में, 2000 में, 2002-2003 के अंदर, 2005 के अंदर आप देखते हैं, police act drafting committee 2005 में बन के आई, यहाँ पर आप देखेंगे, second administrative reform commission 2007 में, फिर police act drafting committee second हम सारी committees बन के, इन्होंने obviously police सुधार में role play किया है, लेकिन जितनी उमीदें इन से थी, उतनी उमीदों पे खरी नहीं उतर पाई हैं, या फिर कहीं उतनी implement नहीं हो पाई हैं, अब क्या-क्या कमिया है, क्या-क्या चुनोतियां आती है, भारत में जो police है, उसको एक पर हम दिय police force हैं, उनके अंदर 24 vacancies हैं, यानि कि 5.5 लाक रिक्तियां, अब आप देखिए, एक तरीके से अगर जो government है, इन सब चीजों को अगर भरे, तो एक तो लोगों को रोजगार मिलेगा, साथ ही साथ, जो एक कमी है police की, वो भी दूर होगे, इस परकार 2016 में एक अनुमाने जो police शमता है, परती लाक व्यक्ति पर 181 होने चाहिए थी, 2016 में, कितनी थी, होने चाहिए थी, 181 और कितनी थी, उस वक्त 137, UN ने कितना बोल रखा है, 222, फिर भी हम कहीं न कहीं 181 लेके चल रहे हैं, अब कर्मियों की obviously कमी होने के कान, क्या क्या होगा, यह समझ सकते हो कि काम क बोज उनके उपर बढ़ेगा, काम का बोज बढ़ेगा, तो उनकी जो efficiency है, उनके उपर परभाव पढ़ेगा, परभाव इतना पढ़ेगा, परिणाम सबरूप, वो जांज जो है, वो सही डंग से नहीं कर पाएंगे, उनके उपर psychological distress हो जाएगा, stress के अंदर रहने लग जा है, वो मामले, pending मामलों की जो संक्या है, बढ़ती जाएगी, ये तो एक, आप दिखेंगे, एक cycle बन जाएगी, अगर यहाँ पर पुलिस कर्मियों की संक्या बराबर केर दी जाए, तो कहीं ना कहीं, ये सब चीज़ें जो होने से बच जाएगे, सबसे बड़ा आप देखत करें, Second Administrative Reform Commission, उन्होंने खुद बात बोली है, कि जो सेंटर स्टेट पुलिस फोर्स है, वो politician executive होते हैं, political executives होते हैं, उनके अंडर काम करते हैं, तो वो जैसे ही किसी राज्ये के अंदर सरकार change होती है, तो पुलिस की जो priorities हैं, वो change कर दी जाती हैं, ये खुद Second Administrative Reform Commission में ये बात note कही गई थी, 2007 में कि politicians जो हैं, वो गलत परभाव डालती हैं, पुलिस कर्मियों के ऊपर, तो ये एक important चीज हमारे सामने आती है, obviously अब इन सब चीजों को दूर कैसे किया जाए, दूर करने की बहुत सारे उपए, अभी हम उस चीज को भी देखेंगे, first of all जो चुनोत परशाषन को सुवस्तित करने के लिए, अंग्रेज सरकार यांग्रेजों के दौरा, 1867 में एक act लाया गया, पुलिस act, उससे हमारे देश में पुलिस का निर्मान होता है, अब बात करिए 1861 का, 75 साल होगे हमें आजादी को, आज तक वो सब चीजें चल रही हैं, क्या वो सुरी, आज में जो हमारे देश का जो एक संदंतर भारत है, उन जो अकानशा हैं, उनके अनुरूप है, क्या वो, बिलकुल भी नहीं, जनता की धारणा, देखिए, आज हम देखते हैं, पब्लिक पर्शिप्शन, बहुत अच्छा काम कर भी रही है, पुलिस, लेकिन भरस्ट मानते हैं, एक्षम, यानि कि इन्स एफिशेंट, अन्रिस्पॉंसिव मानते हैं, उनसे वो बात करने में हेजिटेट करते हैं, कई लोग डरते हैं, आप खुद देखा होगा, या फिर आपने खुद महसूस भी कभी किया होगा, आपके सामने पुलिस कर्मी है, तो उचगती शेलता की आवशकत हैं, 2015-16 की कुद कैग रिपोर्ट में ये पाया गया, कि जो राज्य पुलिस के पास जो हतियार है, उनमें कमी है, और इसके अलावा, पुलिस अनसंधान और विकास ब्यूरो ने ये पाया, कि राज्य बलों के पास आवशक वहानों के जो स्ट प्लिसिंगे, जिस तरीके से टिकनलोजी चेंज हो रही है, तो चुनोती भाई, भटता जारी है पुलिस के लिए, डिजिटलाईजेशन जैसे हो रहा है, हाईपर कनेक्टिविटी जैसे बढ़ता जा रहा है, जैसे डेटा का ग्रूथ बढ़ता जारा है, उस ग्रूथ को देखते हुए क्या पुलिस भी उतनी ही स्मार्ट होती जा रही है इन सब चीजों को हमें देखने की बहुत जादा जुरूरत है आगे की रा क्या हो सकती है तो देखिए आगे की रा तो यही हो सकती है कि पुलिस को स्मार्ट फोर्स बनाया जाए भारतिय पुलिस को modern and mobile, alert and accountable, reliable and responsive और हमारे देश में ये तक्निकी, कुशल और परशिक्षित बनाने की बहुत जादा जुरूरत है बहुत सारे studies में ये पाया गया पुलिस officer अगर citizen को with dignity अगर treat करते हैं उन्हें equal voice of interaction यानि उनको बोलने का एक समान मतलब ऐसा नहीं है कि कई पुलिस अधिकारी ऐसा माने कि मैं इनसे बड़ा हूँ जो एक आम citizen है वो हमसे चोटा है मैं उसे वैसे treat करूँगा तो वो सब चीजें होंगी तो कभी भी communication gap दूर नहीं हो पायेगा तो अगर उनको बोलने का अधिकार सही है उनको एक बर बराबर समझा जाएगा तो कहीं ना कहीं जो एक जनता है उनका अंदर विश्वास बढ़ेगा खुद बहुत सारी studies हैं उनके अंदर ये पाया गया है कि मैं अपनी तरफ से ऐसा कुछ नहीं बोल रहा हूँ ये studies हैं जो ये बताती है तो ये लोगों को द्वारा कानून के अनुपालन को सुद्रिट करता और अपराद को प्रेडित करने वाले जो परिदर्शों हैं उनमें सुधार लाता है अगर ये सब चीजें की जाती है साथ ये साथ community policing को बढ़ावा देना पुलिस और जो community के सदस्चे हैं वो मिलकर काम करते हैं और ये जनता और पुलिस के समद्दों में सुधार लाता है पुलिस से शिकायत प्रादिकरन की स्थापना यानि कि एक complaint authority भी लेके आए जाए सुप्रिम कोट ने माने तो पुलिस जो एक misuse या misconduct करते हैं अपनी जाँच में तो एक स्वतंतर एक independent authority का निर्वान किया जाए according to model police act 2006 के according माने तो एक ऐसी authority बनाने में जो high court है, retired judge हो सकते हैं साथ इसाथ जो retired police अधिकारी हैं वो भी उसके अंदर हो सकते हैं नागरिक समाज के सदस्य हो सकते हैं या फिर दूसरे राज्ये के लोग पर शायशे या निकि administrators इसके अंदर शामिल हो सकते हैं साइबर अपराद का मुकाबला करने के लिए साइबर policing को मजबूत करना देखें चूंकि अपराद का जिसे आप देख रहे हैं sophisticated, more complex होता जा रहा है उन सब चीजों को देखते हुए आज की date में नई digital capability के साथ-साथ innovative AI यानि की artificial intelligence enhance इन सब चीजों को लाने की बहुत जादा जरूरत है उधारण के लिए आप देखते हैं कि भारत में आप crime देखें, cyber crime की लोगों के account में से पैसे उड़ दिया रहे हैं या फिर कहीं न कहीं कैसे लोगों की जो एक privacy है उसका उलंगन किया जा रहा है किसी की phone को hack करके या computer को hack करके उनकी personal information चुराई जा रही है या फिर कितने सारे crime जो है वो कर रहे हैं तो इन सब चीजों के statics और criminal statics को जांचने या उनको update करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है साथ इसके अलावा transparency जो appointment जो होती है उनके अंदर transparency लाने की जरूरत है अब प्राधिक न्याई प्रणाली की सरंचना को सुद्रिड करने है तो पुलिस सुधार बहुत ज़्यादा important है सरवोच न्याले के निर्देशों के अनसार पुलिस अधिनियम 1861 के अंदर सुधार करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है और साथ इसाथ addressing women under representation मतलब कि जो parliamentary standing committee है उसने ये advice किया है states और union territory को वो एक roadmap त्यार करें जिसके अंदर 33% representation किया जाए पुलिस के अंदर ये सब चीजें होंगी इन सब चीजों के होने से कहीं ना कहीं भारत की जो पुलिस है वो smart होगी और एक अच्छे तरीके से भी काम कर पाएगी और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसमें पुलिस reform किया जाना चाहिए जैसे पुलिस के उपर बाहर बढ़ता जा रहा है जैसे मैंने आप लोगों को बताया एक पुलिस अधिकारी है वो field work भी कर रहा है उसके उपर investigation भी कर रहा है वो बहुत सारे काम कर रहा है तो सोची वो कैसे उन सब चीजों को handle करेगा इन समाम चीजों को देखने की बहुत ज़्यादा जरूरत है इनके उपर काम करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है तो उमीद करता हूँ कि जहाच का जो topic है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा आप अपनी राय भी comment section open है उसमें रख सकते हैं कि आप क्या सोचते हैं कैसे कैसे reform किया जा सकते हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आया है तो बेशक इस वीडियो को share कर सकते हैं पीडियो के लिए मैं फिर से बता देता हूँ description box में telegram का link दिया मिलेगा तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडियो जो download कर सकते हैं को साज के लिए नहीं था thank you for watching this video